आलू का पराठा किसको नहीं पसंद होता है, हर किसी की फेवरेट होती है। तो आज मेरे बेटे की डिमांड है कि मम्मी हमें आलू का पराठा खाना है और लंच में ले जाना है। तो आज उसके लिए ही ये हम आलू के पराठे बना रहे हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटे, बहुत ही लजीज। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसके लिए यहाँ पे देखिए हमने आलू को धुल करके कुकर में डाल दिया है और उसमें साथ में हमने पानी डाल दिया। अब इसका ढक्कन हम लगाते हैं और गैस को ऑन कर देते हैं। पाँच से छः मिनट तक हाई फ्लेम पे इसकी चार से पाँच हम सीटियाँ लगा लेते हैं। यहाँ पे सीटियाँ आने लगी हैं तो कुकर को नीचे उतारते हैं। फिर गैस पे हम रखते हैं तवा और इसमें इसके ऊपर हम डाल देते हैं जीरा और काली मिर्च। इन दोनों को भून करके हमें पाउडर बनाने बनाना है। इन दोनों का फ्लेवर जो आलू का पराठा होता है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग एक बार इस तरीके से भून करके डाल के देखिएगा। यहाँ पे इसको चलाते हुए हमने भून लिया है और जैसे ही काली मिर्च और जीरा भून जाएगा इसको हम नीचे उतार लेते हैं। और इधर देखिए जो आलू है ना, अच्छी तरह से बॉयल हो गया है। छोटे छोटे आलू हमने रखे थे और इसको हम छील लेते हैं। कई आलू तो फूट भी गए थे निकालते निकालते और इसको छीलने के बाद यहाँ पे हमने प्लेट में रख लिया है। अब इसको हम लेते हैं कांटे वाली चम्मच और उसी से मैश कर लेते हैं। आप हाथ से, मैसर से, किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। तो आलू गर्म है तो कांटे वाली चम्मच से ही कर रहे हैं। इधर हम लेते हैं चकला और इसके ऊपर जो हमने जीरा मरीच भून करके रखा उसको रखते हैं और इसका पाउडर बना लेते हैं दरदरा सा। बहुत ही टेस्टी लगता है इसका फ्लेवर, जैसे हम पीसेंगे बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा सुगंध आता है। यहाँ पे आलू के ऊपर हम डाल देते हैं जीरा मरीच का पाउडर, थोड़ा सा नमक, यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी, यहाँ पे गरम मसाला एक चौथाई चम्मच, यहाँ पे थोड़े से चिली फ्लेक्स और हाथ पे अजवाइन क्रश करके डाल देते हैं और डालते हैं साथ में कस्तूरी मेथी, उसको भी हाथ से क्रश करके यहाँ पे थोड़ी सी कलौंजी, यहाँ पे थोड़ा सा काला नमक भी हम डाल देते हैं जिससे कि इसका टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। दोनों नमक का यूज हमने किया है और इतने ही मसाले को डाल करके आप इसको बना सकते हैं, बहुत ही चटपटा पराठा। यहाँ पे देखिए इसको अच्छी तरह से हमने सभी मसाले को मिक्स करने के बाद रख दिया है। अब यहाँ पे जो आटा है इसको हमने लगा लिया था, आटे में हमने कुछ नहीं डाला है, नॉर्मली ऐसे गूँथ लिया है। और यहाँ पे एक लोई बनाने के बाद आटा लगाते हैं सूखा वाला, इसको हम बेल लेते हैं। तो बेलना रोटी की तरह नहीं है, बिल्कुल ऐसे लंबा सा केवल बेल देना है। तो यहाँ पे इतना लंबा हमने कर लिया है और बीच में तीन जगह इसके निशान कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दोनों साइड से हम पकड़ेंगे और बीच में ले जाके इकट्ठा कर देंगे। इसी साइड से हम पकड़ दिए हैं और बीच में देखिए इकट्ठा गोल कर देते हैं। और जो तीनों गोल गोल बने हैं लोइयाँ, उसमें थोड़ा थोड़ा जो आलू की फीलिंग है हमने उसको गोल गोल बना लिया है, उसको हम डालते जाएंगे तीनों तीनों पर। और यहाँ पे एक साइड डालने के बाद दो जगहों पे हमने और डाल दिया, फिर आगे से हम एक को फोल्ड करेंगे, फिर दूसरी साइड फिर फोल्ड कर देंगे। और इस तरह से आज हम बना रहे हैं थोड़ा सा यूनिक तरीके से आलू का पराठा। और इसको थोड़ा सा हाथ से यहाँ पे हम बड़ा कर रहे हैं, देखिए हाथ से इसको ले करके और हाथ पे थोड़ा दाब दे देंगे, थोड़ा बड़ा हो जाए। अब इसमें फिर हम लगाएंगे थोड़ा सूखा आटा।
तो यहाँ पे सूखा आटा लगाने के बाद इसको हल्के हल्के हाथ से हम बड़ा कर लेते हैं। आलू का पराठा तो थोड़ा बड़ा ही या थोड़ा मोटा ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए इतना बड़ा हमने बना लिया। इसको तवे पे डालते हैं, तवा गर्म था और इसको एक साइड से सेकने के बाद दूसरी साइड सेक लेते हैं और फिर ऊपर से हम लगा देते हैं तेल। तो तेल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, घी, तेल, बटर, कुछ भी। और यहाँ पे उलट पुलट करके हमने दोनों साइड इसको सेक लिया है। तो पहले एक को हम काट लेते हैं। तो यहाँ पे हम लेते हैं चक्कू और उसके चकले के ऊपर रख करके हमने चार भाग में काट लिया है। काट देंगे तो बच्चे जो हैं बहुत आसानी से खा लेते हैं, बहुत ही ईजी तरीके से। और यहाँ पे इसको अब एक हम लेते हैं प्लेट और इसी में रख देते हैं, तब तक बच्चे खा लेते हैं। फिर हम दूसरा वाला बनाते हैं। यहाँ पे साथ में हमने इमली की चटनी रखी थी, खट्टी मीठी वाले। और यहाँ पे देखिए एक पराठा बन गया है। इसी तरीके से दूसरा वाला पराठा लेते हैं, सेम प्रोसेस है। इसको भी लंबा सा बेल लेंगे, बीच में निशान बना देंगे दोनों साइड से और फिर आलू की जो फीलिंग है उसको भी रखते जाएँगे तीनों पर और एक साइड से इसको फोल्ड करते जाएँगे। बहुत ही अच्छा लग रहा था इस तरीके से बनाने में, खाने का टेस्टी भी, खाने में टेस्टी भी बहुत लग रहा था। थोड़ा यूनिक बनाएँगे ना तो बच्चे और ही पसंद से खा लेते हैं। यहाँ पे ये वाला थोड़ा आलू साइड साइड से निकल गए हैं, कोई बात नहीं, निकल ही जाता है। और फिर इसको हमने तवे पर रख दिया है और इसको भी उसी तरीके से उलट पुलट करके सेक लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू के पराठे जो ना फूलते भी हैं। यहाँ पे देखिए थोड़ी देर इसको अगर हम समय देंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से जो आलू।